Hello students, welcome to Saifia online classes. कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? मैं आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे से होंगे। तो चलिए आज का हम एक टॉपिक शुरू करते हैं, चैप्टर फोर, विकास की अवधारणा एवं इसका अधिगम से संबंध। सबसे पहले स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये टॉपिक काफ़ी लॉन्ग है, इसलिए हम इसको आपको कई पार्ट्स में करके पढ़ाएंगे। सबसे पहला पार्ट इसमें रहेगा, तो हम जान लेते हैं इसका सिलेबस कि हम इसमें क्या-क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे अभिवृद्धि व विकास क्या है। आज ये टॉपिक हमारा यही रहेगा पहला पार्ट। उसके बाद हम सेकंड पार्ट में आपको पढ़ाएंगे विकास के सिद्धांत कौन-कौन से हैं, यहाँ से कई बार क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। थर्ड रहेगा विकास के रूप में विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। और नंबर फोर पे हम आपको पढ़ाएंगे फोर पार्ट में विकास के क्षेत्र कौन-कौन से होते हैं। और नंबर पाँच में हम आपको पढ़ाएंगे विकास की अवस्थाएं, ठीक है, कौन-कौन सी अवस्थाएं होती हैं, ठीक है ना, शैशव अवस्था, बाल्य अवस्था, किशोरावस्था, ठीक है, तो उन सभी को हम आपको अलग-अलग करके सेपरेटली टीच करेंगे। तो चलिए आज का हम टॉपिक शुरू करते हैं अभिवृद्धि और विकास। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि अभिवृद्धि और विकास कहते किसे हैं। देखिए, अभिवृद्धि ग्रोथ, अभिवृद्धि शब्द का अर्थ सामान्यतः शरीर और उसके अंगों के भार, लंबाई, चौड़ाई व आकार में वृद्धि के लिए किया जाता है। इसे नापा या तोला जा सकता है। यह परिमाणात्मक, संख्यात्मक व मात्रात्मक क्वांटिटेटिव होते, होती है वृद्धि। अभिवृद्धि केवल शारीरिक परिवर्तनों को ही दर्शाती है। वृद्धि एक सीमा के बाद रुक जाती है। विकास क्या होता है? अभी मैंने आपको ये वृद्धि के बारे में बताया है, अब मैं आपको विकास के बारे में बता रहा हूँ। उसके बाद में मैं अपने शब्दों में भी आपको ये समझाऊंगा, ठीक है, सुन लीजिए आप। विकास, विकास एक सार्वभौमिक यूनिवर्सल प्रक्रिया है। विकास की प्रक्रिया गर्भाधारण से मृत्यु तक होती है, ठीक है। नोट, वृद्धि का तात्पर्य सिर्फ परिमाणात्मक परिवर्तन से है जिसे नापा, सॉरी, जिसे मापा या तोला जा सके, जैसे बालक की ऊंचाई व भार में वृद्धि। जब बालक के शारीरिक अंगों में वृद्धि के साथ साथ उनमें गुणों, अन्य गुणों, परिपक्वता व दृढ़ता आती है, यह विकास का सूचक है तथा यह विकास कहलाता है, ठीक है। और इन्फेंटोमीटर क्या मापता है? ये नवजात शिशु की लंबाई मापता है। तो मैं अभी आपको यहाँ पे ये पॉइंट डिस्कस कर लेता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ बहुत ही सरल भाषा में। दो चीज़ें समझिएगा स्टूडेंट, यहाँ पर जो चीज़ आपको दिख रही है वो चीज़ आपकी अभिवृद्धि कहलाती है। जिस चीज़ को आप महसूस कर सकते हो, देख नहीं सकते, फील कर सकते हो, ठीक है, वो चीज़ आपकी विकास कहलाती है। बहुत ही सरल शब्दों में समझने का प्रयास करें, ठीक है। जैसे कि मान के चलो स्टूडेंट्स की बच्चे की जो लंबाई है वो बढ़ती है, उसकी चौड़ाई बढ़ती है, उसके आकार बढ़ता है और उसके वज़न के अंदर भी, उसका जो भार होता है उसके वज़न के अंदर भी चेंज आता है। आपने उसको मापा कि भाई पहले तो पाँच किलो था, अब देखो इसका छः के जी हो गया वेट, ठीक है।
पहले तो भाई इसकी जो हाइट है वो इतनी थी, मान लीजिए एक बच्चा है, फॉर एग्जांपल, मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बता रहा हूँ, मान लीजिए कोई भी एक एग्जांपल ले लीजिए आप कि भाई इसकी हाइट पहले तीन फीट थी और अब इसकी चार फीट हो गई है। इसका मतलब वो हमें पता लग रहा है कि अब इसके बच्चे के अंदर भार में, इसकी लंबाई में, चौड़ाई में, आकार में इसके परिवर्तन आ रहा है, वो हमें दिख भी पा रहा है, ठीक है। तो वो तो इसमें क्या होता है स्टूडेंट, जो हमें शारीरिक, और ये शारीरिक होती है अभिवृद्धि, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, इसके जो परिमाण, अब कई बच्चों के मन में आता है कि ये बड़ी जो टर्म होती है कंफ्यूजिंग होती है, परिमाणात्मक, संख्यात्मक और मात्रात्मक। भाई अगर मैं आपसे बात करूंगा परिमाण की तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है जिस चीज़ को हम माप सकते हैं, ठीक है। इसका कोई भाई परिमाण है इसका, ठीक है ना, मतलब कोई इसका मापन है, मापी जा सकती है कोई चीज़। संख्या है, हम उसको काउंट कर सकते हैं, जैसे कि आपने कहा भाई उसके बच्चे के एक दांत आए फिर दो आए तो हम उन्हें काउंट कर सकते हैं। तो जो चीज़ संख्या में है मतलब संख्यात्मक है, ठीक है। और मात्रा में क्या है भाई, इसका अब जो वजन है वो पाँच के जी छः के जी, तो ये क्या हो रहा है, मात्रा है, नहीं कि क्वांटिटी में उसका क्या हो रहा है, उसका वहाँ पे वृद्धि हो रही है, वो दिख भी रहा है, हम उसको हम उसको फिगर्स में, डिजिट में भी हम उसको लिख सकते हैं, बता सकते हैं, देख भी सकते हैं, ठीक है, जज कर सकते हैं उसे हम। तो ये चीज़ हमारी होती है स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या, ये चीज़ हमारी वृद्धि होती है, राइट। अब जो अभिवृद्धि होती है वो केवल शारीरिक परिवर्तन को दर्शाती है और ये एक सीमा तक रुक जाती है, ठीक है। चलिए अब जो विकास होता है, अब मान लीजिए बच्चों आप ये मान के चलो कि बच्चे के दांत बढ़े, तो क्या उसके दांत बढ़ने से, क्या उसके पैरों का साइज़ बढ़ने से, उसके हाथों का साइज़ बढ़ने से, जब उसके शरीर का पूरा जो आकार बदलेगा तो क्या उसकी जो क्षमताएं हैं, उसकी जो कैपेसिटी है, उसका जो वॉकिंग स्टाइल है, ठीक है, क्या उसके अंदर अलग-अलग गुणों का विकास नहीं होगा क्या? गुणों का जो विकास होगा ना, दैट इज़ कॉल्ड डेवलपमेंट, वो विकास होगा, ठीक है। तो जब उसके अंदर गुण, गुणों का विकास होता है, उसके अंदर दृढ़ता आ जाती है, परिपक्वता आ जाती है। मिसाल के तौर पे आप बताइए, एक क्वेश्चन है, मैंने कहा कि एक बच्चे के पहले दो दांत थे, अब उसके चार दांत हो गए, ठीक है, उसकी संख्या दो से बढ़कर चार हो गई। ये किस बात को दर्शाता है? ये वृद्धि को दर्शाता है, ठीक है। पहले बच्चा, अब, अब, अब दूसरा लीजिएगा, पहले बच्चा क्या है कि मूंगफली जो है दांतों से तोड़ के नहीं खा सकता था, अब वो अपने दांतों से मूंगफली को जो है मतलब कि मूंगफली को फोड़ के खा लेता है। इसका मतलब क्या हुआ, उसके दांतों के अंदर दृढ़ता भी आई है। अब जब दृढ़ता आई है तो वो क्या कहलाएगी, तो ये विकास, ये क्या कहलाएगी, ये, ये, ये क्या चीज़ है, ये विकास है कि ये अभिवृद्धि है? ये विकास को दर्शाएगी, क्लियर। तो जो गुण विकसित हो रहे हैं उसके अंदर जो हमें दिख नहीं पा रहे हैं वो तो विकास है, और जो संख्या में है ना, संख्या में जो उसके परिवर्तन आ रहे हैं, है ना, और जिस चीज़ को हम माप सकते हैं, देख सकते हैं, वो क्या है, वो वृद्धि है। सिंपल बात है बिल्कुल, ठीक है। चलिएगा अब आगे देखिएगा, जो इन्फेंटोमीटर होता है वो नवजात शिशु की लंबाई मापता है। क्योंकि कई बार एक क्वेश्चन है पेपर में आया हुआ था, ये एग्जाम में पूछा हुआ था, उन्होंने दिया हुआ था कि इन्फे कि भाई इन्फेंटोमीटर से मापा जाता है। ए ऑप्शन में दिया था शिशु की लंबाई, बी में दिया था वहाँ पे शिशु की ऊंचाई। तो बहुत से बच्चों ने क्या करा, वहाँ पे ऊंचाई पर निशान लगा के आ गए, मतलब कहने लगे जी बच्चे की जो है ना हाइट मापी जाती है। अरे भाई बच्चा तो जो है जब वो नवजात शिशु होगा वो खड़ा थोड़ी ना हो जाएगा, तो लंबाई कैसे मापोगे उसकी आप? तो वो तो क्या है, वो लेटा रहता है, तो उसकी आप उसकी सॉरी उसकी आप हाइट नहीं माप सकते। जब वो खड़ा हो जाएगा तब उसकी हम हाइट मापेंगे, ठीक है ना। जब वो लेटा रहेगा तब हम उसकी लंबाई मापेंगे। इस बात को आप ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, ये कंफ्यूजिंग पॉइंट है बहुत ज़्यादा। तो अगर पेपर में ये क्वेश्चन आ जाए कि इन्फेंटोमीटर से क्या मापा जाता है, तो उससे शिशु की लंबाई मापी जाती है, उसकी ऊंचाई नहीं मापी जाती है, राइट। इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अभिवृद्धि व विकास में क्या अंतर होता है इसको जान लेते हैं। इसका परिमाण, संख्या, मात्रा होती है। जैसे बच्चे में एक दांत आया, फिर दो दांत आए, ठीक उसी प्रकार बच्चे का वजन पहले साढ़े तीन किलो था, अब बढ़कर कितना हो गया, छः किलो हो गया, है ना। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे उसके गुणों में परिवर्तन है। गुणों में आ रहा है तो उसको गुणात्मक कहते हैं, संख्यात्मक कहते हैं। अब कई बच्चे सोचते हैं कि सर संख्यात्मक तो आपने वहाँ पे ही बताया है वृद्धि में, लेकिन याद रखो अगर खाली संख्या की बात करें तो ये होगा आपका वृद्धि, कि भाई दो दांत से चार दांत आ गए, इसका मतलब संख्या बढ़ रही है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है कि संख्या में वृद्धि हो रही है, तो क्या हो रहा है, वहाँ पे वृद्धि हो रही है, ठीक है, इसका मतलब वो ग्रोथ को दर्शा रहा है। अगर यहाँ पर ये आ जाए कि संख्या प्लस मात्रात्मक, मतलब संख्या के साथ में वो गुणों का भी जिक्र कर दे प्लस करके, तो फिर ये विकास में आ जाएगा। क्योंकि गुणों, क्योंकि जब संख्या बढ़ेगी तो उसकी संख्या के बढ़ने से ही तो उसके अंदर गुणों का भी विकास हो रहा है, उसकी, उसके अंदर मात्रा का भी विकास हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मिसाल के तौर पर आप ये बात चलो कि बच्चे का जो भार है, भार, भार को हम माप सकते हैं, तो खाली भार उसका पाँच के जी से छः बढ़ रहा है तो ये वृद्धि हो रही है। अब अगर उसके अंदर उसकी स्टेमिना, मान लीजिए उसका हाथ है, पहले वो एक किलो वजन उठा रहा था, अब वो दो उठा रहा है, ठीक है, अब उसका हाथ बढ़ रहा है, अब हाथ का साइज़ बढ़ रहा है, साइज़ का बढ़ना तो ग्रोथ है, लेकिन उसके हाथ के अंदर जो उसकी पावर बढ़ रही है, जो उसकी क्षमता बढ़ रही है, उसकी भी तो, उसका भी तो विकास हो रहा है, वो तो इंक्रीमेंट हो रही है। तो वो जो चीज़ उसके साथ में हो रही है वो क्या है, तो जो उसके अंदर दृढ़ता आ रही है, परिपक्वता आ रही है, जो उस गुणों का विकास हो रहा है, वो विकास कहलाएगा, ठीक है। तो खाली संख्या पूछे तो ग्रोथ, और अगर संख्या और उसकी गुण और उसकी मात्रा दोनों चीज़ें साथ आ जाएं तो विकास कहलाएगा। शॉर्टकट में आप याद कर लीजिएगा, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आगे चलिए, ये संकुचित होता है क्योंकि इसका क्षेत्र केवल क्या होता है, शरीर, और ये 18 से 20 साल तक की उम्र तक आकर रुक जाती है। कौन? ग्रोथ, ठीक है। ये व्यापक होता है क्योंकि जो विकास होता है वो केवल शारीरिक विकास थोड़ी ना होता है। शारीरिक के बाद में क्या होता है, उसका मानसिक विकास होता है, उसका संवेगात्मक होता है, उसके कई डोमेन होते हैं विकास के, वो मैं आगे जाके आपको टीच करूँगा जब मैं आपको ये डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट का टॉपिक टीच करूंगा। सिद्धांत भी इसके बहुत सारे हैं, दस ग्यारह हैं, वो मैं आपको टीच करूंगा, ठीक है। तो फिलहाल हम यही जान लेते हैं कि अभिवृद्धि और विकास क्या है, बस इतना समझ लीजिएगा इसमें आप, ठीक है। अभी क्या है कि एक पक्ष की बात करते हैं, ये बहुपक्षीय बहुआयामी भी कहते हैं इसको, कई बार पेपर में आया था भी विकास जो है वो एक पक्षीय होता है या वो भाई बहुआयामी होता है, क्यों होता है, कैसे हो, समझ लीजिएगा। क्योंकि बच्चे के अंदर क्या होता है कि एक तो देखो, शारीरिक पर जो सबसे बड़ा इफेक्ट पड़ता है वो आनुवंशिकता का पड़ता है, लेकिन जो बच्चे के अंदर जो भाषा का विकास होता है, जो सामाजिकता उसके अंदर आती है, उसके अंदर जो मानसिक और जो भावनाएं हैं, संवेदनात्मक जो तरह तरह के उसके अंदर जो अलग अलग क्षेत्रों में उसके जो गुण विकसित होते हैं, वो सब कहाँ से होते हैं? वो सब वातावरण की देन होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो इसका स्कोप है ये लिमिटेड नहीं है, ये अनलिमिटेड है, ये कई क्षेत्रों में मतलब जो है इसका व्यापक है। मतलब ये बहुआयामी इसीलिए तो कहते हैं इसे, क्योंकि बच्चे का सामाजिक विकास भी होता है, मानसिक भी होता है, शारीरिक भी होता है, है ना, और उसका क्या उसके भाषा का भी विकास होता है, होता है ना, उसका पूरे वातावरण से जब वो रहता है तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को सीखता है, अडॉप्ट करता है। इसका मतलब वहाँ पे उसका विकास हो रहा है, इसका मतलब ये बहुआयामी है। चलिएगा, अब यहाँ पे इसको केवल एक ही पक्ष की बात है कि हाँ भाई एक बच्चा है, अभी वो धीरे धीरे, अभी उसका जन्म हुआ, जन्म होने के बाद में धीरे धीरे क्या हो रहा है कि वो उसकी जो ग्रोथ है वो बढ़ती जा रही है। कैसे? अभी क्या हुआ कि उसकी हाइट बढ़ गई, उसका वेट बढ़ गया, ठीक है, उसका आकार बढ़ गया, ठीक है ना, तो उसके शरीर में परिवर्तन आपको दिखाई दे पा रहे हैं, ठीक है। अब उसकी हाइट भाई अभी अभी उसकी हाइट दो फीट थी, तीन फीट, चार फीट, पाँच फीट, इस तरीके से बढ़ती जा रही है, उसका वजन बढ़ता जा रहा है, वो आपको दिख भी रहा है। लेकिन वजन और ये आकार बढ़ने से जो उसके अंदर क्षमताओं का, जो उसके अंदर गुणों का, जो उसके अंदर परिपक्वताओं का और जो उसके अंदर दृढ़ताओं का जो विकास हो रहा है, वो क्या है? वो तो विकास है ना, वो डेवलपमेंट है, राइट, वो डेवलपमेंट है, क्योंकि वो तो फील करेंगे आप, उसको आप देख नहीं पाएंगे। ये शारीरिक होती है और ये शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, संवेगात्मक और सामाजिक होता है, मैंने आपको भी बताया है। इसका मापन किया जा सकता है, इसका मापन नहीं किया जा सकता, इसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है, ठीक है। ये एक निश्चित समय तक होती है, बिल्कुल ये निश्चित समय तक होती है, और ये सतत और जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। जब इंसान समाज में रहता है, समाज में सारी ज़िंदगी इंसान स्टूडेंट कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है, ठीक है ना। वहाँ पे वो लैंग्वेज सीखता है, व्यवहार सीखता है, उसमें रोज़ाना उसके किसी न किसी क्षेत्र में क्या होता है, परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। जैसे कि ये एजुकेशन का ग्राफ आप देख लीजिएगा, वो फर्स्ट क्लास में जाएगा, थर्ड में, फोर्थ में, फिर वो ऐसे जा जाके फिर आगे जाके वो ग्रेजुएशन लेवल तक जाएगा, तो कितना बड़ा परिवर्तन होगा। यानी पूरी ज़िंदगी इंसान के अंदर उसके सामाजिक सामाजिक क्षेत्र में, उसके मानसिक क्षेत्र में, उसके शैक्षिक क्षेत्र में, उसके भाषाई क्षेत्र में, उसके संवेगात्मक क्षेत्र में, बौद्धिक क्षेत्र में, तमाम जितने भी ये आपके क्षेत्र हैं, इसमें परिवर्तन निरंतर चलता ही रहता है। और ये इसीलिए गर्भावस्था से लेकर ये मृत्यु तक चलता है। क्या इसकी जो प्रक्रिया है विकास की, और ग्रोथ जो है वो लिमिटेड है और वो एक पक्षीय होती है, केवल वो शरीर तक सीमित रहती है और उसके बाद में वो एक लिमिटेड टाइम पे आकर रुक जाती है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा, ये एक निश्चित समय तक होती है, मैंने आपको बता दिया है। अभिवृद्धि विकास में शामिल नहीं होती, विकास अभिवृद्धि में शामिल होती है। मतलब कि जो विकास होता है, विकास में अभिवृद्धि शामिल हो जाती है, लेकिन जो अभिवृद्धि होती है वो विकास में शामिल नहीं होता। क्यों नहीं होता? आप मुझे एक बात बताओ, इसको इस तरीके से समझो। ये बताओ, अभिवृद्धि जब वो अठारह या बीस साल तक रुक जाएगी तो वो छोटी हुई, संकीर्ण हुई, और जो विकास है वो गर्भावस्था से शुरू होता है और चलता कब तक है? मृत्यु तक। इसका मतलब उसका जो पीरियड है, उसका जो समय है, उसकी जो अवधि है वो ज़्यादा है। अब तुम मुझे एक बात बताओ, छोटी सी बात बताना, तुम खुद बताना कि छोटी चीज़ में बड़ी चीज़ आएगी या बड़ी चीज़ में छोटी चीज़ आएगी? बस मिल गया मुझे जवाब, राइट, समझ गया आप। इसका मतलब ये हुआ कि जो विकास है इसका स्कोप बड़ा है, इसलिए इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर अभिवृद्धि शामिल हो सकती है। ये छोटी है क्या अभिवृद्धि, इसलिए इसमें विकास शामिल नहीं हो सकता। एक बार पेपर में यही क्वेश्चन पूछ लिया गया था। जब किसी बच्चे के दांत आएंगे वृद्धि, तभी तो उसमें गुणों क्षमताओं का विकास होगा। यदि दांत ही नहीं आएंगे तो उसका विकास कैसे होगा, राइट। ये भी एक पॉइंट है। आगे चलिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिएगा अभिवृद्धि विकास में अंतर दो पॉइंट और देख लीजिएगा। अभिवृद्धि के जो घटक होते हैं वो मूर्त होते हैं। भाई एक दांत, दो दांत, उसका साइज देखो, उसका वजन देखो, वो सब आपको दिख रहा है, है ना। मूर्त होता है मतलब वो कंक्रीट होता है, हम उसको देख सकते हैं। और इसके जो घटक होते हैं वो अमूर्त होते हैं, मतलब एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, हम उसे देख नहीं सकते, हम उसे केवल महसूस कर सकते हैं। अच्छा, वृद्धि जो कोशिकाएं होती हैं सेल्स पर आधारित होती हैं, क्योंकि हमारे शरीर में बहुत सी, बहुत सारी कोशिकाएँ होती हैं जो शरीर का निर्माण करती हैं। लेकिन जो विकास होता है स्टूडेंट, वो एक ऑर्गेनाइजेशनल तरीके से होता है, क्योंकि विकास सभी विकास का संगठन होता है। आप देखो जो छोटी-छोटी सेल्स होती हैं वो हमारे शरीर का निर्माण करती हैं, लेकिन अगर वो एक ऑर्गेनाइजेशन तरीके से ना हो तो विकास कैसे हो पाएगा। मान के चलो कि हमारा विकास हो गया हाथ का और उसमें सारी की सारी उंगलियां जुड़ गई, आप बताइएगा सेल्स बन गई उनमें और सेल्स ने एक हाथ का निर्माण कर दिया, लेकिन उसके ऑर्गेन उसका ऑर्गेनाइजेशनल तरीका क्या होगा कि उसकी पांचों उंगलियां अलग-अलग डेवलप होनी चाहिए, तभी तो वो तभी तो वो अपने हाथ से काम कर पाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो सेल्स हैं वो ऑर्गेनाइज तरीके से जब जब विकसित होंगी तभी तो तभी तो जो है उनका विकास हो पाएगा। तो ऑर्गेनाइजल तरीके से जब सेल्स का संगठन होता है तो वो विकास कहलाता है, तभी उनके अंदर कोई एक कुछ काम करने का गुण भी उनके अंदर आ जाएगा, राइट। ठीक है, चलिएगा। ये सकारात्मक और धनात्मक होती है, मतलब क्या है कि मान लो एक दांत आया, फिर दो आएगा, फिर तीन आएगा, ठीक है ना, बात समझ लीजिएगा ध्यान से, ठीक है। अब क्या होगा कि मान लीजिए कोई बच्चा है, देखो वो एक अलग बात है कि एक बच्चा है, मान लीजिए उसका वज़न पाँच के जी है, वो बीमार है, अस्वस्थ है, उसका चार के जी रह गया है किसी बीमारी के कारण, वो एक अलग बात है, वो हम एक्सेप्शनल केस की बात नहीं कर रहे हैं, we are talking in general, हम जनरल की बात कर रहे हैं। इसका मतलब ये होता है कि जो अभिवृद्धि होती है नॉर्मली जनरली तौर पर जो मनोवैज्ञानिक हैं और जो पीडियाट्रिशियन हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उनका भी यही मानना है कि जो बच्चों की जो मतलब एक अमूमन तौर पर क्या होता है कि जो ग्रोथ होती है वो बढ़ती है, मतलब वो कभी घटती नहीं है, ठीक है ना। मतलब कि अगर किसी बच्चे का जो वज़न है वो पाँच के जी है तो वो पाँच से आगे जाएगा, उसके दांत अगर दो हैं तो फिर वो दो के बाद तीन आएंगे, एक है फिर एक के बाद दो, तीन, चार, पाँच, इस तरीके से मतलब वो प्लस में ही रहेगा, मतलब इसीलिए इसको धनात्मक माना गया है, सकारात्मक माना गया है। हाँ, ये जो ये जो हमारा विकास होता है ये हमारा धनात्मक भी होता है, ऋणात्मक भी होता है, मतलब नकारात्मक, क्योंकि ये क्या होता है, ये शारीरिक और सामाजिक दोनों घटकों को साथ लेके चलता है। कैसे? मान लीजिए किसी बच्चे को, चूंकि इस, इसके ऊपर किसका इफेक्ट पड़ेगा, इसके ऊपर जो इफेक्ट पड़ता है वो शारीरिक के साथ साथ वातावरण का भी पड़ता है, और शारीरिक के ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्ट किसका पड़ता है, आनुवंशिकता का पड़ता है। मान लीजिए आपके मम्मी पापा की जो आंखें हैं वो हरी हैं तो आपकी भी हरी होंगी, क्योंकि हमारे अंदर जो हमारे माता पिता के जीन्स होते हैं वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं, उनके माता पिता से जो हमें पेरेंटल गुण मिल जाते हैं जीन्स के माध्यम से, तो वो क्या कहलाते हैं, वो आनुवंशिकी, आनुवंशिकता कहलाते हैं, ठीक है। लेकिन वो हमारे शरीर तक ही सीमित रहता है, वो हमें, वो इसीलिए कहा गया है कि जो अभिवृद्धि है वो हमारी शरीर तक सीमित रहती है, लेकिन शरीर भी यहाँ पर इन्वॉल्व है विकास में, चूँकि शरीरों का, चूँकि जो शरीर के अंगों की साइज बढ़ रहा है, ग्रोथ हो रही है, उसके बाद में उनके अंदर गुणों का विकास हो रहा है, तो वो विकास कहलाएगा, राइट। अगर हम किसी वातावरण में अच्छे में रहते हैं तो हम वहाँ पे क्या सीखेंगे, वहाँ पे हम अच्छे गुण सीखेंगे। अगर हम किसी भी, मान लीजिए भाषा है, हाँ, मैंने आपको बताया ना विकास का तो क्षेत्र बहुत सारे होते हैं। अब मान लीजिएगा हम उसमें भाषा के क्षेत्र की बात करें, शिक्षा के क्षेत्र की बात करें, समाज की बात करें, अगर हम किसी भी अच्छे समाज में या बच्चा किसी बाहर गली मोहल्ले में जाकर किसी अच्छे परिवारों के बच्चों के साथ में खेलता है तो वहाँ से वो क्या सीख के आएगा, क्या अडॉप्ट करेगा, वहाँ से वो अच्छी बातें करेगा, तो फिर उसका जो डेवलपमेंट होगा, उसकी भाषा का, उसकी सामाजिकता का, जो उसका सोशली डेवलपमेंट होगा वो कैसा होगा, सकारात्मक होगा। और अगर वो वहाँ से गलत चीज़ें, नेगेटिव बातें सीख के आएगा तो फिर कैसा होगा, उसका वहाँ पर वो नेगेटिव होगा, इसका मतलब ऋणात्मक होगा। इसका मतलब विकास हमारा सकारात्मक और ऋणात्मक यानी कि नकारात्मक दोनों ही होता है। इसको हम धनात्मक बोल दें, ऋणात्मक बोल दें, डजेंट मैटर, चीज़ एक ही है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, आप ऐसे बोल लीजिएगा, ठीक है। आगे चलिएगा, नेक्स्ट पॉइंट देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। अभिवृद्धि की जो प्रकृति होती है, मतलब नेचर ऑफ ग्रोथ, शरीर की वृद्धि कोशिकाओं की संख्या में बढ़ोतरी होने से होती है, ठीक है। वृद्धि निरंतर प्रक्रिया, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस नहीं है और नहीं इसकी गति सदैव समान रहती, अर्थात वृद्धि की गति में परिवर्तन होता रहता है। कभी वृद्धि तीव्र गति से होती है तो कभी मंद गति से, तथा यह किसी निश्चित समय के बाद में रुक जाती है। ग्रोथ ये तो मैंने आपको बताया ही था, वो एक समय के बाद में रुक जाती है। आगे देखिएगा, अभिवृद्धि मुख्यतः वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतःक्रिया पर निर्भर करती है। बिल्कुल करती है, दोनों ही चीज़ जिम्मेदार होती हैं, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, ठीक है। लड़कों की अपेक्षा लड़कियों में अभिवृद्धियों की गति अधिक तीव्र होती है, मतलब उनका डेवलपमेंट ज़्यादा तेज गति से होता है। शारीरिक वृद्धि 20 वर्ष तथा मानसिक अभिवृद्धि 18 वर्ष की आयु तक होती रहती है, ठीक है। मतलब कि वो एक फिक्स पीरियड होता है, इसका एक एज होती है, लिमिटेड एज, 20 या 18 वर्ष तक, 18 या 20 मतलब इस, इस उम्र तक जो है क्या है, किसी भी मानव की, किसी भी इंसान की जो ग्रोथ होती है वो वहाँ यहाँ पे आके रुक जाती है। इसीलिए मैंने आपको बताया था जन्म से क्या, बोलो, जन्म से क्या 18 या 20 साल तक जो रुक जाती है उसे क्या कहते हैं, वो ग्रोथ होती है, राइट, ठीक है। विकास की प्रकृति, नेचर ऑफ डेवलपमेंट, विकास मात्र अभिवृद्धि तक सीमित नहीं है, इसमें अनेक उत्तरोत्तर परिवर्तन निहित रहते हैं।
जो विभिन्न आयु घटक, आयु वर्ग में घटित होते हैं। विकास सदैव सामान्य से विशेषता की ओर होता है। विकास किसी निश्चित अवधि तक ही नहीं होता है, बल्कि यह जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। विकास के प्रत्येक स्तर की अपनी विशेषताएं होती हैं तथा विकास की गति में भी परिवर्तन होते रहते हैं। अभिवृद्धि तथा विकास की प्रक्रिया में वंशानुक्रम, वातावरण, परिपक्वता तथा अधिगम की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स, आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। और यहाँ पर एक बड़ा अच्छा पॉइंट आया था, ये मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिएगा, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि सामान्य से विशेषता की ओर क्या होता है कि बच्चा पहले क्या करेगा। सबसे पहले आपने देखा होगा कि बच्चा पहले सामान्य चीज़ों को सीखता है, बाद में वो क्या करेगा, पहले जनरल टू स्पेसिफिक, ठीक है। मान लीजिए किसी भी किसी भी तरीके से समझ लीजिए आप, बच्चा क्या करता है, पहले उसके सामने कोई चीज़ रखो आप, पहले वो पूरे हाथ से पकड़ने की कोशिश करेगा उसे। इसका मतलब वो उसका सामान्य गुण है, अभी उसके जो उंगलियां हैं उसमें वो उतनी पावर डेवलप नहीं हुई है, क्षमता नहीं आई है अभी, उसकी ग्रोथ, उसका डेवलपमेंट उस लेवल पे नहीं हुआ है। उसके बाद जैसे जैसे उसका डेवलपमेंट हो जाता है, फिर वो अपनी उंगलियों से, दो उंगलियों से ही उस चीज़ को पकड़ना शुरू कर देता है, ठीक है। पहले वो ए फॉर एप्पल सीखेगा, फिर वो क्या करेगा, ये सामान्य सीखना हुआ, उसके बाद वो उन लेटर्स को मिलाना सीख जाता है। आप किसी भी क्षेत्र में चले जाइएगा, उसके चाहे भाषा के लैंग्वेज के डोमेन में आप चले जाएं, सामाजिक चले जाएं, आप कहीं भी चले जाएं, वो लैंग्वेज में पहले पा ता इस तरीके से कुछ आवाज़ें निकालता है, उसके बाद में वर्ड सीखना शुरू कर देता है। शुरू में तो वो रोता ही है, राइट। तो कहने का मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स कि यहाँ पर सामान्य से विशेषता की ओर हम बात कर रहे हैं। क्योंकि अब मैं अगर आपको यहाँ पर देखिए, चूँकि जो शैशवावस्था में कौन-कौन से गुण होते हैं, बाल्यावस्था में कौन से होते हैं और किशोरावस्था में कौन-कौन से होते हैं, किस कितने दिन में बच्चे के अंदर कौन से गुण विकसित होते हैं, वो एक अलग विषय है, वो हम बाद में चर्चा करेंगे, क्योंकि फिर ट्रिप टॉपिक ना मिक्स हो जाएगा आपका। इसलिए मैं आपको फ़िलहाल ये बताना चाहता हूँ कि अभिवृद्धि क्या है और विकास क्या है। आप टॉपिक को टॉपिक में पढ़ें, ठीक है ना, उसको हम जितना उसको कोरिलेट करने की ज़रूरत है वो मैं कर रहा हूँ, आप इसको इस तरीके से सीखें, ठीक है। चलिएगा, बहुत ध्यान से सीखिएगा आप इन चीज़ों को। चलिए स्टूडेंट, अब यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं इससे संबंधित, वो देख लेते हैं। विकास सतत एवं धीमी प्रक्रिया है, ये स्किनर साहब ने कहा था। विकास भ्रूणावस्था से वृद्धावस्था तक के परिवर्तनों की श्रृंखला है, ये मुनरो का स्टेटमेंट है। विकास नवीन आकृतियों एवं योग्यताओं का जन्म है, ये श्रीमती हरलोक का स्टेटमेंट है। विकास वंशानुक्रम एवं वातावरण का गुणनफल है, ये वुडवर्थ साहब का है। और विकास का निरीक्षण, मूल्यांकन तथा शरीर रचना, अंग विश्लेषण तथा व्यवहारात्मक, इन तीनों रूपों में मापन भी हो सकता है। ये गैसेल का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कथन, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है, पेपर में आता है।
विकास आंतरिक एवं बाह्य कारणों से व्यवस्थित सॉरी व्यक्ति में होने वाले परिवर्तन है। दोबारा देख लीजिएगा, विकास आंतरिक एवं बाह्य कारणों में कारणों से बाह्य कारणों से व्यक्ति में होने वाले परिवर्तन है। यह अरस्तु साहब का है। विकास की प्रक्रिया बालक गर्भावस्था से लेकर जीवन पर्यंत एक क्रम में चलती रहती है तथा प्रत्येक अवस्था का प्रभाव दूसरी अवस्था पर पड़ता है। यह श्रीमती हरलोक का स्टेटमेंट है, आप इसको बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। अब हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लेते हैं स्टूडेंट, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स, अब हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मानव विकास है। देखिए, विकास के लिए मैंने आपको बताया था कि ये मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होता है। चूँकि अगर किसी चीज़ की मात्रा बढ़ती है तो मात्रा बढ़ने से उसके गुणों के अंदर भी परिवर्तन आता है। इसका मतलब क्या है, दोनों होगा। आपका क्वेश्चन आपका सी होगा, राइट। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं स्टूडेंट, आप देख लीजिएगा। विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? विकास की प्रत्येक अवस्था में अपने खतरे होते हैं। जब मैं आपको इसकी स्टेजेस पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर ये क्वेश्चन आएगा स्टूडेंट, बिल्कुल सही बात है ये, उसके अपने अपने खतरे होते हैं। और विकास उकसाने बढ़ावा देने से नहीं होता। विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषताएं हैं। देखिए स्टूडेंट, उसने कहा है कि सत्य नहीं है, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन ठीक होगा। ये क्यों होगा देखिएगा, आप लोगों को लगेगा कि सर विकास का उकसाने से बढ़ाने से क्या संबंध है। मान लीजिए कोई एक बच्चा है, फॉर एग्जांपल, वो चल रहा है और वो चलना सीख रहा है और वो गिर गया, आपने उसे क्या किया, आपने उसको इंस्पायर किया, उसको उकसाया, नहीं बेटा चलो एक बार और दौड़ो, yes come on you can walk, आप वॉक कर सकते हैं, ठीक है। या कोई स्टूडेंट है, मान लीजिए कोई बच्चा है, वो कोई वर्ड नहीं बोल पा रहा है, आप उसे उकसा रहे हैं, उसे इंस्पायर कर रहे हैं, तो क्या उसे बढ़ावा देने से उसके अंदर उस चीज़ का डेवलपमेंट नहीं होगा? क्या वो सीखने की तरफ नहीं बढ़ेगा? बढ़ेगा। इसका मतलब विकास जो है वो उकसाने और बढ़ावा देने से विकसित होता है, ठीक है ना। इसका मतलब ये क्या कह रहा है, नहीं होता है, गलत है ना। देखिए मैं मैं एक चीज़ को हमेशा से सपोर्ट करता हूँ कि ये क्वेश्चन क्यों होगा, इसका ये क्वेश्चन का आंसर ये क्यों होगा और क्यों नहीं होगा, इस बात पे आप ज़रूर गौर किया करें। ऐसा नहीं होता कि इसका ए होगा बी होगा, ये रट्टाफिकेशन मत करिए आप लोग, ये रट्टाफिकेशन से तो मुक्त हो जाइए आप। मेरी क्लास में रट्टाफिकेशन को रट्टाफिकेशन को छोड़कर आपको सब कुछ मिलेगा, रट्टाफिकेशन नहीं है यहाँ पर, यहाँ पे तो अंडरस्टैंडिंग है हंड्रेड परसेंट, एक पॉइंट क्लियर किया जाएगा आपको। चलिए स्टूडेंट, अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्ड पढ़िएगा स्टूडेंट। बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एवं महत्वपूर्ण पूर्व आवश्यकता है। यह कथन गलत हो सकता है क्योंकि विकास नितांत व्यक्तिगत मामला है, ये तो गलत है। सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है, नहीं।
सही है, क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतः संबंधित होता है। ये वाला ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, क्योंकि शारीरिक विकास के साथ ही मानसिक विकास, बौद्धिक विकास, सामाजिक विकास, ये सब को रिलेटेड होते हैं। यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आपका 100% करेक्ट है। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर 4, बाल विकास में मैंने आपको बताया था कि बाल विकास में हम किसका अध्ययन करते हैं। आपको ऑप्शन प्रक्रिया पर बल, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है। बिल्कुल सही जवाब, ये भी मैं आपको करा चुका हूँ। ये मैंने आपको वीडियो नंबर 9 कराई थी और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चूँकि ये बाल विकास है तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आने लाजमी है। क्वेश्चन नंबर 5, बाल विकास का क्षेत्र। देखिएगा स्टूडेंट, यानी उसका क्षेत्र, अध्ययन क्षेत्र क्या है। बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन बिल्कुल होता है, उसमें उसकी जो स्टेज होती हैं सबका अध्ययन होता है। वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन होता है, बिल्कुल होता है। व्यक्तिगत भिन्नताओं का अध्ययन भी होता है, सभी होते हैं भाई इसमें तो, बिल्कुल सही हो गया। विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? क्वेश्चन नंबर 6 देखिएगा स्टूडेंट, बहुत जल्दी से बताइएगा आप मुझे। क्वेश्चन नंबर 6, विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में कौन सा सिद्धांत गलत है? क्वेश्चन नंबर 6 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। विकास वंशानुगतता और वातावरण के बीच सतत अन्योन्य क्रिया से होता है, नहीं। विकास परिपक्व वन और अधिगम पर आधारित होता है, नहीं। प्रत्येक बच्चा विकास के चरणों से गुजरता है, फिर बच्चे में व्यक्तिगत भिन्नताएं बहुत होती हैं। विकास एक परिणाम क्या परिमाणात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक-ठीक मापन हो सकता है। उसने कहा है कि यहाँ पर गत, हमें गलत कथन को क्या करना है, चुनना है। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर गलत के पॉइंट से अगर मैं बात करूँ तो ये ऊपर के तो सत्य हैं, इसीलिए मैंने बताया कि ये तो नहीं होगा। इसका मतलब यहाँ पर आप बताइए, विकास की अगर हम बात करेंगे तो क्या उसका मापन हो सकता है? हम उसे ऑब्जर्व करते हैं, उसको माप थोड़ी सकते हैं हम, हम उसका अवलोकन करते हैं, उसको महसूस करते हैं, क्योंकि वो क्या होता है, वो कंक्रीट नहीं होता भाई, वो एब्स्ट्रैक्ट होता है, राइट, वो गुणों पर आधारित होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन ठीक होगा, ये, ये आपका गलत है, बाकी ये सब सही है। विकास की प्रक्रिया बालक की गर्भावस्था से लेकर जीवन पर्यंत एक क्रम में चलती रहती है तथा प्रत्येक अवस्था का प्रभाव दूसरी अवस्था पर पड़ता है। इस कथन का संबंध किससे है? हरलॉक से है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है, अभी मैंने आपको टीच किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर 8 ये रहा स्टूडेंट्स आपकी स्क्रीन पर। बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो मानवीय सामर्थ्यों में, सामर्थ्यों में परिवर्तन का परीक्षण करता है, जीवन अवधि के दौरान व्यवहार की व्याख्या ढूंढेगा, और बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों की साथ तुलना करेगा। किसी बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। बाल विकास की परिभाषा में यही तो होता है। क्या होगा यहाँ पे? बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरे जो सामर्थ्य हैं उसका क्रम में विकास होगा, उसके लिए जिम्मेदार होता है ये कौन? इसी के अंतर्गत हम इसका अध्ययन भी करते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन ठीक होगा। विकास बिल्कुल सिंपल है, जटिल, कठिन, विशिष्ट, सामान्य, साधारण, आसान, सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है, जनरल टू स्पेसिफिक, ठीक है ना। पहले बच्चा ए फॉर एप्पल सीखेगा, फिर वो क्या सीखेगा, ए बी सी डी, है ना। उसके बाद लेटर्स को मिलाना सीखेगा, मतलब सामान्य से विशिष्ट की ओर। बात समझिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन ये रहा आपकी स्क्रीन पर स्टूडेंट, बहुत जल्दी से मुझे आंसर बता दीजिएगा आप लोग। विकास के लिए निम्नलिखित में से, विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है, मतलब और कौन सा उचित कथन है, जल्दी बताइएगा। बताइए भाई। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, विकास जन्म के साथ प्रारंभ होता है और समाप्त हो जाता है। विकास जन्म के साथ प्रारंभ होकर समाप्त, वो मृत्यु पर ख़त्म होता है, वो मृत्यु तक चलता है, तो गलत हो गया। सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास के, विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करते हैं। विकास एकल होता है, एकल थोड़ी ना होता है, वो तो बहुआयामी होता है। विकास पृथक होता है, जी नहीं। तो आपका जो उचित कथन है वो ये होगा, क्योंकि जो सामाजिक है, सांस्कृतिक है, विकास के अंदर ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है। विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे से भिन्न होती है, किंतु यह एक क्या है बताइए भाई, ये क्या है? ये एडी से चोटी, अव्यवस्थित, अप्रत्याशित, क्रमबद्ध या व्यवस्थित। तो सिंपल बात है, नंबर ग्यारह पे देख लीजिएगा आप, ये क्रमबद्ध होती है और ये व्यवस्थित होती है, बिल्कुल सही होगा आपका, ठीक है, एक क्रम में चलता है। इनफॉन्ट ये रहा, इन्फेंटोमीटर में मापी जाती है शिशु की लंबाई। आया हुआ क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, बच्चों ने यहाँ पे निशान लगाया भाई शिशु की ऊंचाई, ऊंचाई थोड़ी ना होगा, वो तो लेटा हुआ है, राइट। आपने देखा होगा हॉस्पिटल में जब बच्चा जो है जन्मा जाता है तो उसको वो वहाँ पे क्या करते हैं, वो एक इस तरीके से उसका पैमाना होता है, एक ट्रे टाइप का, तो उसमें बच्चे को रख देते हैं, उसमें उसको हम उसकी जो है वो लंबाई को माप लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका लंबाई होगा इसके लिए, ठीक है। लेकिन जब वो बच्चा खड़ा होने लगेगा तब उसकी लंबाई को मापा जाएगा, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ये थोड़े कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होते हैं पैडागोजी के और बहुत ध्यान से करिएगा इन्हें आप। वृद्धि के संदर्भ में असत्य कथनों को चुनिएगा। देखो भाई चुनते हैं। अभिवृद्धि गर्भावस्था से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। बताओ भाई, अभिवृद्धि तो जो है अठारह या बीस साल तक ही चलती है, ये तो विकास चलता है, तो गलत हो गया। यह जन्म से किशोरावस्था तक चलकर रुक जाती है, अभिवृद्धि ये सही है। ये अभिवृद्धि के बारे में ये सत्य कथन है, हमें सुनना है असत्य। ये लंबवत होती है, बिल्कुल होती है। ये मूर्त होती है, हाँ दिखाई भी देती है, तो हाँ आपका सिर्फ एक होगा असत्य, ये वाला है गलत, ठीक है। जब रोहन पाँच वर्ष का था तो उसका वजन मात्र फोर्टीन के जी था तथा अब वो छः वर्ष का है तो उसके वजन में दो से तीन किलो की बढ़ोतरी हुई है। देखो अब आप यहाँ पे देखो, एक पॉइंट मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे देखो फोर्टीन किलो आ रहा है तो ये फिगर है, है ना। ये देखो आप, संख्या दे रखी है भाई, देख लो स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान से। और जहाँ पे संख्या आ जाए विकास के कॉलम को तो हंड्रेड परसेंट आप निशान लगा के ही मत आना, वो तो गलत ही हो जाएगा। आपका हंड्रेड परसेंट अभिवृद्धि को दर्शाएगा। किसको दर्शाएगा बोलो? अभिवृद्धि को, ठीक है। चलो अब ऋतु के दांतों की संख्या बढ़ने से उसके दांतों की दृढ़ता ही बढ़ गई। अब देखो यहाँ पे, यहाँ देखो आप, अब यहाँ पे देखो संख्या बढ़ रही है और संख्या के बढ़ने के साथ साथ उसने दृढ़ता दी। अब यहाँ पे उसके गुणों में भी परिवर्तन हो गया। अब यहाँ पर क्या होगा? अब यहाँ पे शारीरिक वृद्धि, वृद्धि की बात कैसे कर दोगे आप? खाली वृद्धि में क्या आएगा? केवल दांतों की संख्या बढ़ी, लेकिन यहाँ पे दृढ़ता बढ़ी है, तो इसका मतलब दृढ़ता का मतलब क्या हुआ? विकास हुआ। तो यहाँ पे शारीरिक विकास होगा, राइट। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं स्टूडेंट आपके एग्जाम में, आप बिल्कुल टेंशन ना लें। चलिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर सोलह, विकास संकुचित है, मूर्त है, विकास दिख सकता है क्या? नहीं। एक पक्षीय है? नहीं। व्यापक है, बिल्कुल सही है, व्यापक है, इसके बहुत सारे डोमेन्स होते हैं, क्षेत्र होते हैं। निम्न में से किसका मापन किया जा सकता है बताइए? विकास का मापन होगा क्या? नहीं होगा। बौद्धिक विकास का होगा? नहीं होगा। क्षमताओं का होगा? नहीं होगा। अभिवृद्धि का होगा मापन, बी ऑप्शन ठीक होगा। निम्न में से किसका मापन नहीं होता, केवल उसका अवलोकन ही किया जा सकता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर एटीन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, अवलोकन ही करेंगे केवल हम, जल्दी से बताइए। अभिवृद्धि को तो मापा जा सकता है, लंबाई चौड़ाई भार को भी मापा जा सकता है, विकास को अवलोकन करेंगे हम। चलिएगा, नवजात शिशु का औसत भार पूछा है भाई, तो इसका होगा 2.5 से लेकर 2 पॉइंट, ये आपका ढाई के जी से लेकर साढ़े तीन के जी तक, ए ऑप्शन ठीक हो। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है। चलिएगा, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, असत्य कथन को चुनना है भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अभिवृद्धि में विकास शामिल होता है, बताइए अभिवृद्धि क्या है? अभिवृद्धि छोटी है तो छोटी में बड़ी चीज़ शामिल कैसे कर दोगे आप? विकास में अभिवृद्धि शामिल होती है, क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में। विकास सतत जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, बिल्कुल है। अभिवृद्धि परिमाणात्मक और संख्यात्मक होती है, बिल्कुल होती है। लेकिन यहाँ पर ये वाला ऑप्शन तो आपका गलत हो गया ना, अभिवृद्धि में विकास शामिल नहीं होता भाई, विकास में अभिवृद्धि शामिल होती है, मैंने आपको बताया था। तो चलिए स्टूडेंट, इसमें इतना ही। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको टीच करेंगे विकास के सिद्धांत। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो यूट्यूब में कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you so much, all the best.